cbSE worldz में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम Class 10 Science का सिक्स चैप्टर और बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है life processes, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो हमारा Nutrition वाला टॉपिक चल रहा था, हमने कुछ क्वेश्चंस करे थे एमसीक्यू टाइप में, तो वही टाइप आगे चलेगा। तो हमने 1 से 12 क्वेश्चन तक कर लिया था, आज इसके आगे हम करेंगे। तो वो वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो ऊपर साइड राइट साइड कॉर्नर में एक आई बटन बनकर आ रहा होगा, वहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हो, या फिर आप प्लेलिस्ट विजिट करके देख सकते हो, जिसका डिस्कशन मैं अभी लास्ट में कर दूंगा कि कहाँ से प्लेलिस्ट आपको देखनी है। तो ये जो हमारी क्वेश्चन वाली सीरीज़ है ये कैसे चलेगी, कैसे वीडियोज़ आएगी, इसका डिटेल मैंने फर्स्ट वीडियो में दे दी थी, तो आप वहाँ से इसे देख सकते हो। तो चलिए हम क्वेश्चन नंबर 13 से स्टार्ट करते हैं। थर्टीन क्वेश्चन है, which of the following component of our food is digested by an enzyme which is present in saliva as well as in pancreatic juice. तो हमारे फूड का कौन सा कंपोनेंट है जो कि डाइजेस्ट होता है एक एंजाइम जो कि सलाइवा के अंदर प्रेजेंट होता है उसके द्वारा भी, और पैनक्रियाटिक जूस उसके द्वारा भी, यानी वो ऐसा चीज़ है जो कि सलाइवा भी डाइजेस्ट करता है और पैनक्रियाटिक जूस भी उसको डाइजेस्ट करता है। तो सलाइवा किसको डाइजेस्ट करता है? स्टार्च को। और पैंक्रियाटिक जूस किसको डाइजेस्ट करता है? आपको कार्बोहाइड्रेट को। तो स्टार्च भी एक तरह का कार्बोहाइड्रेट ही है, तो इसका डी वाला ऑप्शन सही होगा। अब फोर्टीन क्वेश्चन है, which of the following are the correct function of two components of pancreatic juice, trypsin and lipase. तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन से जो ऑप्शन है वो सही बता रहे हैं ट्रिप्सिन और लाइपेज के फंक्शन। तो ट्रिप्सिन का काम क्या होता है? ये आपका क्या करता है? प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। और लाइपेज का काम क्या है? जो आपका इमल्सिफाइड फैट्स हैं, यानी जो बड़े-बड़े गोले थे फैट्स के, वो पहले स्मॉल ग्लोब्यूल्स में टूटेंगे छोटे, और उसके तो फिर वो इमल्सिफाइड फैट्स बन जाएंगे। इस इमल्सिफाइड फैट को जो इसको डाइजेस्ट करता है, जो इसका ब्रेकडाउन करता है, वही आपका लाइपेज हो गया। ठीक है, तो ये इमल्सिफाइड फैट्स की बात हो रही है यहाँ पर। तो देख सकते हैं किस ऑप्शन में है हमारा ट्रिप्सिन, प्रोटीन और लाइपेज इमल्सिफाइड फैट। तो ये डी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा इसमें। फिफ्टींथ क्वेश्चन है, the oxygen liberated during the photosynthesis by the green plants comes from. तो ये जो ऑक्सीजन निकलती है जब फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है तो आपका क्या होता है? देखो, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिएक्ट करते हैं और क्या बनाते हैं आपको कार्बोहाइड्रेट, यानी आपका ग्लूकोज बनता है, C six H twelve O six बनता है, और आपका ये ऑक्सीजन बनता है और वाटर बनता है। मैं बैलेंस करके नहीं लिख रहा हूँ, मैं सिर्फ बताने के लिए लिख रहा हूँ। तो ये जो आपका ऑक्सीजन बना है ये कहाँ से निकलता है? तो ये देख रहे हो, ये जो वाटर है ना, इसी का ब्रेकडाउन होता है और यहाँ से हाइड्रोजन अलग और वाटर अलग। तो ये हाइड्रोजन तो आपका ये कार्बन डाइऑक्साइड ले लेगा और ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बना लेगा, और ये ऑक्सीजन अलग हो जाएगा और ऑक्सीजन गैस के फॉर्म में निकल जाएगा।
तो इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा। ये भी मुझे याद आ रहा है कि एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। सिक्सटीन क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is an incorrect statement. तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन है energy is essential for life process, life process के लिए एनर्जी जरूरी है, बात सही है। Organism grow with time, time के साथ ग्रो करते हैं, हाँ ये भी बात सही है। सी वाला ऑप्शन है movement of molecules does not take place among cells, तो मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट नहीं होता सेल में, तो बात ये गलत है भाई, मूवमेंट तो होता है। मॉलिक्यूलर मूवमेंट अगर नहीं होगा तो कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म एग्जिस्ट नहीं कर सकता, साफ साफ NCERT में हमने देखा था। तो ये वाला ऑप्शन गलत होगा। बाकी डी वाला भी देख लो, organism must repair and maintain their body, तो रिपेयरमेंट जरूरत है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो आती रहती है, ठीक है, और मेंटेनेंस की भी जरूरत पड़ती है, तो इसमें सी वाला ऑप्शन गलत है। सेवनटीन क्वेश्चन है द इंटरनल एनर्जी, जिसे हम सेलुलर एनर्जी भी कहते हैं, रिजर्व इन ऑटोट्रॉफ्स। तो ऑटोट्रॉफ्स के अंदर यानी जो प्लांट्स वगैरह हैं उनके अंदर जो एनर्जी स्टोर रहती है, एक तो एनर्जी जो इस्तेमाल हो गई, जो स्टोर होती है वो किस फॉर्म में होती है, प्रोटीन के फॉर्म में, फैटी एसिड, ग्लाइकोजन या स्टार्च। तो इसका डी वाला ऑप्शन सही होगा, स्टार्च। अच्छा, ग्लाइकोजन किसके फॉर्म में, ये ह्यूमंस की अगर हम बात कर लें तो ह्यूमंस के अंदर ये ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर रहती है। बाकी हमसे ऑटोट्रॉफ्स के बारे में पूछा है तो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर रहती है। एटीन क्वेश्चन है which of the following event does not occurs in photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस के स्टेप्स आपके बुक में दिए हुए हैं, मैंने पढ़ाए हैं, तो इसमें से बताना है कि कौन सा स्टेप, कौन सा इवेंट फोटोसिंथेसिस के टाइम नहीं होता। ये भी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो ए वाला ऑप्शन देखते हैं, conversion of light energy into chemical energy, तो ये होता है, ठीक है। Reduction of carbon dioxide to carbohydrate, ये भी होता है। आपका जो सी ओ टू है वही जाकर क्या बन जाता है, C six H twelve O six ये बन जाता है, तो इसका बी वाला ऑप्शन भी सही होगा। Oxidation of carbon to carbon dioxide, तो भाई कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बनता, बल्कि पहले कार्बन डाइऑक्साइड रहता है उसके बाद ये कार्बोहाइड्रेट बनता है, तो ये वाला ऑप्शन गलत होगा, सी वाला ऑप्शन गलत होगा। यानी हमसे यही बताना था ना कौन सा इवेंट नहीं होता, तो ये सी वाला ऑप्शन इसका सही होगा कि ये स्टेप नहीं होता, ये स्टेप गलत है। बाकी absorption of light energy by chlorophyll, तो ये बात सही है, हमको गलती वाला बताना था कौन सा नहीं होता इवेंट। नाइनटीन क्वेश्चन है the opening and closing of stomata pores depends on. तो आपकी लीफ पे ऐसे छोटे छोटे होल्स होते हैं, ठीक है, इतने छोटे कि आपको ऐसे दिखेंगे भी नहीं, ठीक है, माइक्रोस्कोप से उन्हें देखना पड़ेगा। तो ये जो होल है ये ओपन और क्लोज होते हैं, और ओपन और क्लोज को कंट्रोल कौन करता है, ये आपके जो गार्ड सेल्स होते हैं, ठीक है, ये कंट्रोल करते हैं। तो इनके अंदर जब पानी भर जाता है तो ये स्वेल कर जाते हैं, फूल जाते हैं, और ये होल जो है ये ओपन हो जाता है, ठीक है, ये अभी ओपन है, तो इसके अंदर से गैस एक्सचेंज हो सकती है, अंदर जा सकती है, बाहर निकल सकती है। लेकिन अगर इसके अंदर से पानी निकल जाए तो ये बिल्कुल सिकुड़ जाएंगे। तो मैंने कार्टून के फॉर्म में चैप्टर पढ़ाया था तो इसको पूरा दिखाया था कि इसे कैसे याद रख सकते हो। तो ये पूरा ऐसे बंद सा हो जाएगा और इसके अंदर फिर एक्सचेंज नहीं हो पाएगी जब इससे पानी निकल जाता है तो।
तो किस पे डिपेंड कर रहा है? Water in the guard cell. Water आ गया तो फूल जाएगा, ओपन हो जाएगा, और वाटर निकल गया तो ये क्लोज हो जाएगा। बी ऑल ऑप्शन इसका सही होगा। ट्वेंटी वाला क्वेश्चन देखते हैं। Most of the plants absorb nitrogen in one of the following form. तो ज़्यादातर जो नाइट्रोजन एब्जॉर्ब करते हैं प्लांट्स वो किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं? प्रोटीन नहीं भाई, प्रोटीन तो अलग चीज़ हो गई। बी वाला ऑप्शन देखते हैं, नाइट्रेट्स एंड नाइट्राइट्स। देखो इस फॉर्म में एब्जॉर्ब करते हैं, बात सही है, यूरिया के फॉर्म में भी करते हैं और एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन के फॉर्म में भी करते हैं, लेकिन हमसे पूछा है कि मोस्ट ऑफ द प्लांट, ज़्यादातर प्लांट किस फॉर्म में करते हैं, तो इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा। ज़्यादातर प्लांट्स आपके नाइट्रेट्स और नाइट्राइट्स के फॉर्म में ही करते हैं। यूरिया के बहुत थोड़े अमाउंट में होता है, और अगर एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन की हम बात कर लें तो ये कुछ खास प्लांट में ही होता है, जिनकी जो प्लांट्स की रूट्स होती हैं उसके अंदर जो राइजोबियम बैक्टीरिया वगैरह पाए जाते हैं, तो वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करके प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो आपका पल्सेस दाल वगैरह होती है उन्हीं में जनरली होता है। ठीक है, तो हमसे ज़्यादातर पूछा है तो ये बी वाला ऑप्शन इसका सही होगा। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, the first enzyme to mix with food in the digestive tract is. तो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के बारे में मैंने बताया था कि आपके जो एलिमेंट्री कैनाल है और उसमें कुछ और ऑर्गन्स जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं, जैसे आपका लीवर हो गया, पैनक्रियाज हो गया, इसको ऐड कर दें तो पूरा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कहलाता है। तो इस डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में पहला एंजाइम जो फूड के साथ मिलता है वो क्या होता है? तो सबसे पहले फूड माउथ में एंटर करता है, तो माउथ में आपके सलाइवा रिलीज होता है, यानी आपकी जो थूक होती है, लार जो होती है, उसके अंदर सलाइवरी अमाइलेज प्रेजेंट होते हैं, वही फूड के साथ सबसे पहले मिक्स करते हैं। तो इसका सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अमाइलेज लिखा है, पूरा नाम सलाइवरी अमाइलेज होता है। अब ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन है, which of the following is correct statement. तो आपको ये फोर स्टेटमेंट लिखे हैं, आपको बताना है इनमें से सही कौन सा है। ए वाला स्टेटमेंट है, heterotrophs synthesize their own food. क्या हेट्रोट्रॉप्स अपने से अपना खाना बनाते हैं? तो ये बात गलत है, ऐसा ऑटोट्रॉप्स करते हैं, हेट्रोट्रॉप्स तो दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। बी वाला स्टेटमेंट है, heterotrophs utilize solar energy for photosynthesis, तो फोटोसिंथेसिस वगैरह भी नहीं करते ये। Heterotrophs do not synthesize their own food, हाँ तो ये बात सही है, अपने से अपना खाना नहीं बनाते ये। Heterotrophs are capable of converting carbon dioxide and water into carbohydrate, तो ऐसी बात भी नहीं है, ऑटोट्रॉप्स करते हैं, अब वो भी कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट्स में करते हैं, वाटर नहीं। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, in which of the following groups of organisms the food material is broken down outside the body and then absorb. तो ऐसे कौन से ऑर्गेनिज्म हैं जो अपनी बॉडी के बाहर फूड का ब्रेकडाउन करते हैं, यानी फूड का ब्रेकडाउन होगा, सिंपल में कन्वर्ट होगा, पूरा फूड का जो डाइजेशन है वो उनकी बॉडी के बाहर होगा, और जब सिंपल फूड बन जाएगा तो एब्जॉर्ब कर लेंगे। जैसे हम अपनी बात करें ह्यूमंस की, तो हम लोग क्या करते हैं, पहले खाना खाते हैं, कॉम्प्लेक्स से फूड ले जाते हैं, फिर हमारे पेट के अंदर, यानी पूरा जो हमारा एलिमेंट्री कैनाल है उसकी बात करें तो वहाँ पर यह डाइजेशन का प्रोसेस होता है, हमारी बॉडी के अंदर होता है। लेकिन कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो डाइजेशन बॉडी के बाहर करते हैं और फिर एब्जॉर्ब करते हैं। तो ऐसा मैंने पढ़ा है चैप्टर के अंदर भी, वो कौन होते हैं, आपके फंजाई होते हैं, इसमें आपके यीस्ट आ गए, मशरूम आ गए और ब्रेड मोल्ड आ गए। ठीक है, तो इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा।
जैसे ये ऑर्गेनिजम्स है तो ये अपनी बॉडी के बाहर ही फूड का डाइजेशन कर लेंगे, जो सिंपल फूड बन जाएगा तो इसे एब्जॉर्ब कर लेंगे। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is the correct sequence of parts as they occur in the human alimentary canal. तो आपका जो ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल है उसके अंदर जो पार्ट्स लगे हुए हैं तो सीरियल ऑर्डर में आपको बताना है जिस ऑर्डर में फूड चलते हुए जाता है। तो एक रफ से अगर मैं डायग्राम ड्रॉ करूं तो ये आपका माउथ हो गया, उसके बाद एसोफेगस आ जाएगा यहाँ पर एक ट्यूब जैसा, और उसके बाद ये जाकर कहाँ कनेक्टेड रहता है, आपके स्टमक में, ठीक है, ये स्टमक हो गया। उसके बाद स्टमक के बाद अगला पार्ट आपका स्मॉल इंटेस्टाइन आता है, ठीक है, ये पतली होती है लेकिन ये लंबी होती है, ठीक है, ऐसे कॉइल जैसा ये बना होगा। उसके बाद ये जाकर कहाँ कनेक्ट रहता है, आपकी जो लार्ज इंटेस्टाइन है, और लार्ज इंटेस्टाइन ऐसे जाकर यहाँ पर आकर नीचे एनस पर एंड हो जाती है, ठीक है। तो आपका ये माउथ से लेके एनस तक का ये जो पूरा ट्रैक्ट है ये आपका एलिमेंट्री कैनाल है। तो पहला पार्ट आपका कौन सा हो गया, माउथ हो गया, उसके बाद एसोफेगस हो गया, फिर आपका स्टमक हो गया, स्टमक के बाद आपका ये स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया और ये ग्रीन वाली लार्ज इंटेस्टाइन हो गया। तो देख लो कौन सा ऑर्डर सही है इसमें। माउथ के बाद एसोफेगस, बी वाला स्टमक, लार्ज ये गलत हो जाएगा, हाँ डी वाला इसका ऑप्शन सही होगा। Mouth, oesophagus, stomach, small intestine and then large intestine. Twenty fifth question है सूडोपोडिया आर. तो सूडोपोडिया क्या है ये? तो जैसा कि आपने बुक में भी देखा होगा, मैंने पढ़ाया भी है कि आपका जो अमीबा होता है वो फूड किस तरह से अपना लेता है, जैसे ही इसका ये स्ट्रक्चर है और इसे यहाँ पर फूड पार्टिकल दिखा तो क्या करेगा, जहाँ इसे फूड दिखेगा वहीं पास ये अपने शेप को थोड़ा सा चेंज कर लेगा। चेंज ऐसे करेगा कि इसका जो सरफेस है थोड़ा सा ये ऐसे आगे की तरफ बढ़ेगी और ये इस तरह से, इसी तरह ये नीचे साइड में इस तरह से बनाएगी। तो यही जो आप देख सकते हो फिंगर जैसा या आर्म जैसा यानी हाथ जैसा भी देख सकते हो, तो यही आपका क्या होता है, सूडोपोडिया, ठीक है, ये दोनों। और इसी को इस तरह से ऐसे पूरा सर्किल कर लेते हैं और उसके बाद फूड का डाइजेशन करके उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो हमसे यही पूछा था कि ये होते क्या है, small hair like structure present in unicellular organism, तो ये बात नहीं है, गलत है, क्योंकि हेयर लाइक जो स्ट्रक्चर होते हैं वो आपका सीलिया होता है। बी वाला है temporary arm like projection of an eukaryotic cell membrane, तो हाँ ये एक आर्म लाइक प्रोजेक्शन है, हाथ जैसा देख रहे हो आप बना रहा है, तो ये आपका सही होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। सी भी देख लेते हैं, long tube like structure coming out of mouth, तो ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर नहीं है, बात गलत है। Suckers which are attach to the wall of intestine, ये भी ऐसा नहीं है, ये भी गलत है, तो इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा। ये आर्म जैसा हाथ जैसा ही बनाते हैं उसे हम सूडोपोडिया कहते हैं।
तो ये क्वेश्चन CBSE 2020 के board exam में आया हुआ था। 26 क्वेश्चन है, choose the function of the pancreatic juice from the following. तो पैंक्रियाटिक जूस का क्या फंक्शन है आपको ये बताना है। तो अगर आपके NCERT बुक के अकॉर्डिंग हम चलें तो उसमें दो मेंशन है कि पैंक्रियाटिक जूस के अंदर दो एंजाइम्स होते हैं, एक आपका ट्रिप्सिन हो गया, दूसरा आपका लाइपेज हो गया। तो इसके हमको फंक्शन बताने हैं। तो ये दोनों क्या फंक्शन करते हैं ये हमको बताना है, आ, क्योंकि ऑप्शन में भी हमको यही दिया हुआ है ट्रिप्सिन और लाइपेज। तो ट्रिप्सिन क्या करते हैं, ये तो डाइजेस्ट करते हैं आपका प्रोटीन, और लाइपेज की बात करें तो ये क्या करते हैं, आ, पहले जो फैट के बड़े-बड़े गोले होते हैं, लार्ज ग्लोब्यूल्स होते हैं, इसका ब्रेकडाउन होता है छोटे-छोटे फैट के पार्टिकल्स में, ठीक है, स्मॉल ग्लोब्यूल्स में। इसी स्मॉल जो पार्टिकल होते हैं इसे हम इमल्सिफाइड फैट्स कहते हैं। तो इस इमल्सिफाइड फैट्स का जो ब्रेकडाउन करते हैं या डाइजेशन भी कह सकते हो, वो आपका लाइपेज करते हैं। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? डी वाला ऑप्शन सही होगा। ट्रिप्सिन का काम क्या है, ये प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, और लाइपेज क्या करता है, ब्रेकडाउन करता है या डाइजेशन हम कह सकते हैं। जो स्मॉल पार्टिकल्स बन चुके हैं फैट के, यानी इमल्सिफाइड जो फैट्स ड्रॉपलेट्स हैं, उसका डाइजेशन करते हैं। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, most of the digestion and absorption of the food take place in the. अब ज़्यादातर जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो कहाँ होता है, और साथ में आपको एब्जॉर्प्शन भी दिया हुआ है। तो फूड के एब्जॉर्प्शन की बात करें तो वो एक ही जगह होता है, आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में। बाकी वाटर का एब्जॉर्प्शन जो होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में भी हो जाता है, लेकिन यहाँ पर दोनों चीज़ मेंशन है, तो एब्जॉर्प्शन से ही आप आंसर बता सकते थे। लेकिन इन केस अगर आपसे सिर्फ यही लिखा होता कि most of the digestion of the food take place in the, ज़्यादातर जो डाइजेशन है फूड का वो कहाँ होता है, तो उसके लिए भी आपको स्मॉल इंटेस्टाइन ही कहना है, क्योंकि स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है, it is a site of complete digestion of carbohydrate, proteins and fats. तो पूरी तरह से डाइजेशन जो है कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और प्रोटीन का वो यहीं पर होता है। तो ज़्यादातर डाइजेशन भी हम यही कह सकते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन में होगा। तो इसका ए वाला ऑप्शन सही होगा। ओके, तो आज के लिए बस यहीं तक क्वेश्चन है, और आगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं मेंशन करता जाऊंगा, तो उसे भी बनाता जाऊंगा, और जो लॉन्ग आंसर्स हैं उसकी भी वीडियो आएगी इसी तरह सीरीज़ में। अब ये सारी वीडियोज़ मैं प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा। जैसे ये साइंस है तो उसको मैंने तीन हिस्सों में बांट दिया है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। तो इसकी अलग-अलग प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो ये हमारा बायोलॉजी वाला सेक्शन है, तो ये बायोलॉजी वाली प्लेलिस्ट के अंदर ऐड हो जाएगी। अब प्लेलिस्ट आपको कहाँ से मिलेगी उसकी हम बात कर लेते हैं। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए या किसी और दूसरे सब्जेक्ट की और वीडियोस देखने के लिए आप यूट्यूब पे सर्च करना चैनल का नाम CBSE Worldz, चाहे लोगो पे या फिर जहां CBSE Worldz लिखा है उस पर आप क्लिक करोगे, फिर आपको होम वीडियो प्लेलिस्ट दिख रहा होगा, आपको प्लेलिस्ट पे क्लिक करना है।
नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो आप देखोगे ये cbse class 10 वाला सेक्शन आ गया और तीन प्लेलिस्ट में दिख रही है। नीचे एक डाउन एरो होगी, उस पर आप क्लिक करोगे तो सारी cbse class 10 की प्लेलिस्ट आपको दिख जाएगी। तो यहाँ से भी जो भी आप वीडियो देखना चाहते हो देख सकते हो। और दूसरा तरीका यह है कि आप वीडियो के नीचे राइट साइड कॉर्नर में एक एरो दी होगी, उस पर क्लिक करोगे तो डिस्क्रिप्शन ओपन हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में सारे प्लेलिस्ट के लिंक दिए हुए हैं, तो वहाँ से भी आप प्लेलिस्ट देख सकते हो। मेरा Telegram group है, आप उसे भी ज्वाइन कर लो, फेसबुक पेज है उसे भी लाइक कर लो, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। ओके, तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.